हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है वी डबल आई सी में और मैं अमित कुमार सोनी हार्दिक हार्दिक अभिनंदन करता हूँ। दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करने का प्रयास करें, पसंद आता है तो लाइक करें। दोस्तों, यदि आप साइंटिफिक रिसर्च में इंटरेस्ट रखते हैं तो ये जानकारी आपके लिए बहुत ही लाभदायक सिद्ध हो सकती है, जनरल नॉलेज के लिए भी और बेसिक नॉलेज के लिए भी। दोस्तों, आइए शुरू करते हैं हम ये साइंटिफिक रिसर्च जो कि बिल्कुल लेटेस्ट अपडेट है। दोस्तों, कोरियन साइंटिस्ट ने एक बहुत ही महत्वपूर्ण chip बनाई है जो कि नशे की लत, डिप्रेशन और पार्किंसन बीमारी को दूर करने में सहायक होगी। इसे ब्रेन में इम्प्लांट किया जाएगा और दोस्तों ये chip काम करेगी ब्लूटूथ के जरिए, जिसे मोबाइल से कंट्रोल किया जा सकेगा। और हाल ही में उन्होंने चूहों पर इसके प्रयोग किए हैं और ये सफल रहे हैं। आगे वो कहते हैं कि ये सिक्के के आकार की एक chip है और जिससे कि बिहेवियरल कंट्रोल किया जा सकेगा और इस नशे की लत को इससे दूर किया जा सकेगा। ये chip नशे की लत के साथ-साथ डिप्रेशन और बढ़ती उम्र में होने वाली बीमारी पार्किंसन डिसीज से भी लड़ेगी। वैज्ञानिक कहते हैं कि chip को ब्रेन में इम्प्लांट के तौर पर लगाया जाएगा और इसे ब्लूटूथ की मदद से मोबाइल के जरिए कंट्रोल किया जाएगा। दोस्तों, ऐसी डिवाइस को शरीर में इम्प्लांट करने के कुछ समय बाद बैटरी बदलने के लिए दोबारा की गई सर्जरी की जाती है, लेकिन इस chip के मामले में ऐसा नहीं होगा। ये लंबे समय तक काम करेगी और चार्ज होती रहेगी। रिसर्चर्स का दावा है कि आप कहीं भी हों, मोबाइल के जरिए इस chip को ऑपरेट कर सकते हैं। ये chip कितना बेहतर काम कर सकती है, इसे समझने के लिए चूहे को एक नशीला पदार्थ कोकीन दिया गया। इसके बाद छोटी सी सर्जरी करके चूहे के ब्रेन में chip लगाई गई। रिसर्चर्स जियांग हू किम कहते हैं कि लाइट स्टिमुलेशन के जरिए जानवरों का बिहेवियर कंट्रोल किया जा सकता है। दक्षिण Korea advance institute of science and technology के प्रोफेसर जे बुंग जियोंग कहते हैं कि इस डिवाइस में बेहद छोटी एलईडी लाइट लगी है जो ब्रेन के न्यूरॉन्स पर असर डालती है। चूहे पर हुए इस प्रयोग में सामने आया कि इससे उसकी नशे की लत में कमी आई। यही वजह है कि वैज्ञानिकों ने इसे ब्रेन से जुड़ी दूसरी बीमारियों के लिए भी प्रयोग किया। प्रोफेसर जेबुंग जियांग आगे कहते हैं कि स्मार्टफोन की मदद से इस वायरलेस chip को ऑपरेट करते हैं। chip से निकलने वाली मैग्नेटिक तरंगों से बैटरी चार्ज होती है। इन तरंगों से इंसान को किसी तरह का कोई भी नुकसान नहीं होता। दोस्तों, ये एक छोटी सी साइंटिफिक रिसर्च थी जो कि है तो छोटी सी chip सिक्के के आकार की, लेकिन एक आने वाले समय में यदि इसके परीक्षण सभी सफल हो जाते हैं जैसा कि दावा किया जा रहा है, तो निश्चित रूप से ये नशे की लत छुड़ाने में काफ़ी मददगार सिद्ध होगी। तो दोस्तों, ये साइंटिफिक रिसर्च का वीडियो आप लोगों को कैसा लगा कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। साथ ही अपने सुझाव और विचार दीजिएगा, जिससे कि आगे भी इसी प्रकार की वीडियो में आप लोगों को दे सकूं। दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में अमेजिंग science के इस कॉलम के साथ में। जय हिंद, धन्यवाद। सब्सक्राइब जरूर कर लें चैनल को, शेयर करें, लाइक करें। जय हिंद।